Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपने लाइफ का एक्सपीरियंस। सो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग ठाकुर जी की कृपा से अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ। तो आज का वीडियो मकर संक्रांति पर है। बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर्स का कमेंट आ रहा था कि दीदी मकर संक्रांति पर वीडियो जो है वो अपलोड करिए। तो मकर संक्रांति कब है, किस देवता की हमें पूजा करनी है, क्या विशेष भोग है, क्या विशेष दान है, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। साथ ही साथ मकर संक्रांति पे जो है पहले से बहुत सारे वीडियो अपलोड हैं, आप लोग चाहें तो उन्हें भी एक बार देख लीजिएगा। अगर कोई चीज़ छूट जाएगी तो आपको उसमें जो है वो प्राप्त हो जाएगी। तो सबसे पहले मकर संक्रांति कब है? तो मकर संक्रांति जो है वो 14 जनवरी दिन गुरुवार 2021 को है। तो इस बार 14 तारीख को है, वैसे 14-15 की ही रहती है। 14 तारीख को जो है वो मकर संक्रांति है, गुरुवार के दिन है। अब हम बात करते हैं सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने को मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। बहुत सारे लोग इसे उत्तरायण के नाम से भी जानते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं ऐसे। तो इस जब ये घटनाक्रम होता है तब हम मकर संक्रांति का पर्व जो है वो मनाते हैं। विशेष किस देवता की पूजा करनी है? इस दिन विशेष जो है वो सूर्यदेव का पूजन किया जाता है। यहाँ तक कि कि पिता पुत्र में बेहद विवाद होने के बाद भी मकर संक्रांति के दिन भगवान शनि जो है वो स्वयं अपने पिता का तिल के द्वारा पूजन करते हैं। ठीक है, तो आपको भगवान सूर्य का जो है वो पूजन करना है। उसके बाद आप भगवान श्री हरि नारायण का भी पूजन कर सकते हैं। मंदिर में सभी देवी देवताओं के साथ मकर संक्रांति का पर्व जो है वो आप मना सकते हैं। उसके बाद आप विशेष क्या है, जैसे कि कोई भी पूजा करिए, अनुष्ठान करिए, दान करिए, बिना जो है वो दान के पूर्ण नहीं होता है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, पूजा विधि शुरू करते हैं। सुबह आप उठ के ये पूजा आपको सूर्योदय के साथ शुरू करनी है, इसलिए आप थोड़ा सा जल्दी उठिएगा। स्नान आदि करके आप जो है अपने आंगन में, छत पर, टेरेस पर, जो भी जगह है वहाँ पर एक कुश का आसन बिछा लीजिएगा या ऊनी आसन भी लिया जा सकता है। उस पर बैठ के सूर्यदेव का आवाहन करके सूर्यदेव की विधि विधान से जो है वो पूजा करके, अगर आपको सूर्य संबंधित समस्याएं चल रही हैं तो सूर्य चालीसा, सूर्यदेव की आरती वगैरह भी गान कर सकते हैं। सूर्य की व्याख्या आपको वैसे कि <clears throat> भविष्य पुराण में बहुत गहराई से मिल जाएगी, तो आप अगर कुछ और गहराई से जानना चाहते हैं तो भविष्य पुराण उसके लिए पढ़ सकते हैं। ऐसे में आप सूर्यदेव की आराधना कैसे करेंगे, तो आपको एक चौकी ले लेनी है। आप अपने जहाँ भी सूर्यदेव आपको दर्शन दें उस स्थान पर आप ज़मीन में बैठ जाइएगा।
आसन ले लीजिएगा, आसन पर बैठ जाइएगा, एक चौकी ले लीजिएगा, चौकी पर एक बर्तन रख लीजिएगा। तांबे के लोटे में लाल चंदन या कुमकुम, गुड़, तिल तिल आप कोशिश करके काले लीजिएगा, सफ़ेद मिल जाते हैं, सफ़ेद भी ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लाल रंग के पुष्पों से भगवान सूर्यदेव का जो है वो स्नान करवाइएगा। जल डायरेक्ट ज़मीन में खड़े होकर नहीं देना है, आप अपने आसन पर ही खड़े हो जाइएगा। एक बर्तन में जो है वो जल आप उनको दे दीजिएगा, बाद में वो जल जो है किसी वृक्ष में डाल दीजिएगा। तुलसी को छोड़ के किसी भी वृक्ष में आप उस जल को जो है वो डाल सकते हैं। धूप दीपक से उनकी जो है वो आरती कर लीजिएगा, प्रार्थना कर लीजिएगा। अच्छे स्वास्थ्य की, आप स्वस्थ हैं तो सब कुछ ठीक है, तो अच्छे स्वास्थ्य की जो है वो उनसे ज़रूर प्रार्थना करिएगा, क्योंकि सूर्य जो है वो स्वास्थ्य के लिए भी बहुत कारक होते हैं। तो आप सूर्य की प्रार्थना कर लीजिएगा। उसके बाद श्री हरि नारायण का जो है पूजन कर लीजिएगा। तिल से उनका भी पूजन किया जाता है। देखिए, मकर संक्रांति से ही शुरू हो जाता है और पूरे माघ के महीने में हम भगवान विष्णु का तिल के द्वारा पूजन करते हैं। अगर आप पूरे माघ में नहीं कर पाते तो विशेषकर से मकर संक्रांति पर तिल से उनका पूजन जरूर करें। उनके पूजन में तिल उन्हें चढ़ाएं, तिल से बना भोजन उन्हें जो है वो ज़रूर अर्पित करें। तो भगवान विष्णु का विधि विधान से जो है पूजन जैसे हम प्रतिदिन करते हैं वैसे कर लीजिएगा। मंदिर में और जो भी आपकी देवी देवता हैं उन सबका पूजन कर लीजिएगा। इसके बाद आप आदित्य हृदय स्त्रोत, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहें तो कर सकते हैं। गायत्री मंत्रों का जप करना चाहें किसी भी मनोकामना पूर्ण करने के लिए तो कर सकते हैं। इस दिन विशेष भोग क्या लगता है और स्वयं क्या खाते हैं? इस दिन कुछ बच्चे पतंगे भी उड़ाया करते हैं, पतंग का भी चलन है, तो आप अपने लड्डू गोपाल को भी एक पतंग दे सकते हैं, वो भी पतंग उड़ाएं। और इस दिन आप जो है विशेष भोग, तो इस दिन जो है वो खिचड़ी का विशेष भोग लगता है। बिहारी जी को भी लगता है, ठाकुर जी को भी लगता है, कृष्ण जी को भी लगता है, लड्डू गोपाल को भी लगता है। उनके सभी अलग अलग स्वरूपों को जो है वो खिचड़ी का भोग लगता है। तिल और खिचड़ी का विशेष भोग जो होता है इस दिन ग्रहण किया जाता है। सो आप ये भोजन बनाएं, भगवान को अर्पित करें, स्वयं ग्रहण करें और हो सके तो दान भी करें। इस दिन आप विशेष दान क्या कर सकते हैं? इस दिन आप तिल, उड़द, उड़द की दाल, चावल, गुड़, सब्जी, धन, वस्त्र इत्यादि चीज़ों का दान कर सकते हैं। दान सदैव क्षमता के अनुसार किया जाता है। जो भी आपकी क्षमता है उसके अनुसार ही आप दान करें। तो जो भी आपकी जैसी भी क्षमता है आप उसके अनुसार ज़रूर दान करें। मकर संक्रांति से पूरे माघ तक आप दान जो है वो कभी भी कर सकते हैं, बहुत समस्या नहीं है, लेकिन मकर संक्रांति पर दान अवश्य करें। इसका प्रभाव राशियों के अनुसार जो है वो आपके जीवन में ज़रूर पड़ता है। सो ये था जो है मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटा सा जो है वो वीडियो। अब इसमें एक विशेष चीज़ क्या है, तिल चटकाना। ये चलन कहीं कहीं है भी और कहीं कहीं नहीं भी है। हमारे यहाँ है तो मैं आपको बता देती हूँ। हमारे यहाँ उपले जला लिए जाते हैं, आप गैस पर जला सकते हैं, चाहे जैसे आप एक बर्तन में उपले जला लीजिए, उस पर तिल चटकाया जाता है। हल्का सा तिल डाल देते हैं, दो बूंद सरसों का तेल डालते हैं, तो जो तिल चटकता है उसी से जो है वो हम जो पोषण होता है, तिल चटकता है जो, उसमें से जो धुआं निकलता है वो सभी देवी देवताओं को स्पर्श करवाते हैं और स्वयं भी ग्रहण करते हैं। सो ये तिल चटकाने की एक विधि है जो कि हमारे यहाँ है। अगर आपके यहाँ है तो आप भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है तो कर सकते हैं, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, करना चाहें तो भी कर सकते हैं, कोई नेगेटिव पॉइंट उसमें नहीं है। तो सभी से आशा करती हूँ कि आप सभी को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको मकर संक्रांति विशेष ये वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर नए हैं, और अगर आप पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें और आप कमेंट करके अपने सुझाव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आप हमें Instagram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी हमारा एक छोटा सा परिवार है। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।